दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, change in momentum is same as, momentum का जो चेंज आएगा वो किसके सेम के बराबर होगा। आप मुझे एक बात बताएं, अगर आपसे कहूं कि भाई चेंज इन momentum क्या होता है, चेंज इन momentum अगर आपसे पूछूं मैं तो क्या होता है, तो आप कहोगे सर ये चेंज इन momentum जो होता है ये final momentum minus initial momentum ये होता है। मैं कहूँगा ठीक है इसको लिखो, तो आप कहोगे M V two minus M V one. मैं कहूँगा ठीक है और सिंप्लीफाई करके लिखो, आप कहोगे we to minus के we one, मैं कहूँगा और सी, तो एम डेल्टा we. तो चेंज इन momentum है ये, तो चेंज इन momentum को ही कहा गया है इंपल्स। क्या कहा गया है? इंपल्स। अगर आपसे इंपल्स की बेसिक डेफिनेशन पूछूं तो आप कह दोगे चेंज इन momentum को इंपल्स कहते हैं, that is equal to M delta V. तो जो चेंज इन momentum की डायरेक्शन होगी वही सेम डायरेक्शन होगी इंपल्स की। डाउट यहां से ये आता है कि अच्छा चेंज इन momentum की बात कर रहे हो तो rate of change of momentum जो होता है ये force के बराबर होता। अगर आप rate of change of momentum की बात करते तो ये force के डायरेक्शन के इक्वल होता, बट आपने सिर्फ चेंज इन momentum की बात की तो चेंज इन momentum represent करता है इंपल्स को, तो जो चेंज इन momentum का डायरेक्शन होगा वही इंपल्स का डायरेक्शन होगा। अगर यहाँ पर बोलता change in rate of, rate of change of momentum किसको बताता, तो फिर force के डायरेक्शन को। होप सो क्लियर हो गया होगा। बारीकी भरा ये क्वेश्चन है, इसको उड़ा दो आप।